इसने अभी नंदन चुकि सावन चल रहा है तीज आने वाली है तो ऐसा नहीं हो सकता कि तीज आने वाली हो और मैं तीज की बात ना करूँ तो एक चार पंक्तिय में आपके समक्षा रखूँगी तीज को लेकर की तीज पी हर में जा कर मनाऊंगी मैं तीज पी हर में जा कर मनाऊंगी मैं पर तुम्हें एक पल ना भुलाऊंगी मैं पर तुम्हें एक पल ना भुलाऊंगी मैं बात सक्खिया करेंगी तुम्हारी अगर आप देखा होगा ना जब तीज पर जाती हैं तो सब्धिक चेड़ती एक दूसरे को बात सखीया करेंगी तुम्हारी अगर प्रीत के गीतगा करचणहां करचणहां और यह सबी देखने वालों को मेरी सारी बेहनाओ बेहनों को माताओं को तीज की अग्रिम्शुप काम नाए आप मैं एक राम के उपड़िया अपर जनकी उपर मैंने गीत रचा तो उसको आप लोगों के समख्श रख रही हूँ आप लोगों का पीयार मिले पहली बार यहींसे पढ़ रही हूँ तो अफिन अब सुदी आखलागजी अब्साुनिए था कि तेके राम जी जनकी के बिना आरे जाने थी वो जाने की राम जी थी देह आरे जाने थी वो जाने की जनक पुरी अवद की आने बाने थी वो जाने की और क्या हुआ कि रामेवन चले तो जाने की भी साथ चल पड़ी त्याग वेभवों को वन की राह पर निकल पड़ी नगर डगर डगर ओ आँखे आँखे रो रही तीनों माएं देखती थी द्वार पर विकल खड़ी आठों याम राम के जो वाम थी वो जाने की राम जी थे देह और जाने थी वो जाने की अब देखेगा क्या एक दूसरे में कैसे उन्होंने एक दूसरे का साथ दिया वन में जाने के बाद कि कर्मवन वचन से राम में वो नित्यलीन थी राम थे सिया मिसिया राम में विलीन थी राज महलों में पली चली वनों की राह पर शुर्ण की दमक्सिया समक्स दी नहीं नहीं नारे सेष्टेता का मधुर गान थी वो जाने की नारे सेष्टेता का मधुर गान थी वो जाने की राम जी थे देहे और जाने थी वो जाने की राम जी थे देहे और जाने थी वो जाने की और अंतिन बंद रख रहे हूं जै इसमें उस कुटिल पापी का भी नाम है मतला मैं नाम तो नहीं लोगे प्रितिक दिया है तो आप देखेगा की पती विर्तासिया को अगनी भी निखारती रही रही तेज था वो दुस्ट का हिर देविदारती रही की तेज था वो दुस्ट का हिर देविदारती रही राम जी का मान कस्ट में रखा सम्हाल कर आपके प्रतीक का एहम उतारती रही थन्यवाद सक्ति रूपा सब गुणों की खान थी वो जान की सक्ति रूपा सब गुणों की खान थी वो जान की RAM जी थे देह और जान-ती वो जान की जनक पुरी अवद की आनबान थी वो जान की राम जी थे देह और जान थी वो जान की